योगी सरकार के सभी मंत्री अपने 100 दिन का विभागीय एजेंडा तैयार कर लगातार योजनाओं का जो जो चित्र है उसको लगातार बढ़ाने में लगे हुए हैं। इसी क्रम में हमारे साथ बात करने के लिए कृषि और कृषि शिक्षा राज्य मंत्री बलदेव सिंह औलख जी हैं। सर, सबसे पहले आपसे ये जानना चाहेंगे कि जो एजेंडा तैयार किया गया है लगातार उस पर आप लोग काम कर रहे हैं, कौन कौन सी योजनाएं हैं जिसका विस्तार बढ़ाने में सबसे पहले फोकस दिखाया जा रहा है?
देखिए, हमारा उत्तर प्रदेश सरकार का एजेंडा है कि किसानों को किस तरह से उनकी आय को दुगना, तिगुना, चौगुना करने का को हो। तो ये सारा सौ दिन के अंदर एजेंडा जो है, हम तो माननीय पहले भी माननीय योगी जी के नेतृत्व में सरकार काम कर रही थी और किसानों के हित का काम कर रही थी और किसानों को आगे बढ़ाने का, किसानों की आय को बढ़ाने का काम कर रही थी। अब 2022 में जैसी सरकार बनी है, फिर उनके माननीय योगी जी के नेतृत्व में फिर सौ दिन के एजेंडे को लेके हम लोग आगे बढ़ रहे हैं और जो भी किसानों का, एजुकेशन का, किसी किसी एग्रीकल्चर्स का जो भी अनुसंधान है, जो भी आगे रिसर्च है, उनको सबको आगे बढ़ाने का काम करेंगे और किसान की आय को बढ़ाने का जो एजेंडा हम लोगों ने बनाया, जो माननीय प्रधानमंत्री जी का भी विज़न है, माननीय मुख्यमंत्री जी का भी विज़न है, और हम सारी सरकार किसानों के हित में काम करने को, उसको आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं।
सर, काफ़ी महत्वपूर्ण विभाग का जिम्मा आपके कंधे के ऊपर है। विपक्षी दलों का कहना है कि गन्ने का भुगतान और छुट्टा जानवर किसानों के लिए सबसे बड़ा सरदर्द बना हुआ है। सर, इसके लिए क्या कोई रूपरेखा तैयार की गई है?
देखिए, गन्ने का भुगतान भी बहुत जल्दी हो रहा है किसानों का और काफ़ी भुगतान सरकार ने कर भी दिया है और बहुत जल्दी उसका भी भुगतान होने वाला है। जहाँ तक छुट्टा जानवरों का सवाल है, देखिए हमारे उस पर है, सरकार की प्रायोरिटी पे है और इसका भी बहुत जल्दी समाधान होने वाला, ये मैं आपको कहना चाहता
सर, एमएलसी चुनाव के नतीजे आज आ रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दे रही है। समाजवादी पार्टी का कहना था कि वो एमएलसी चुनाव में इस बार अच्छी खासी सीटें लेके आएगी, लेकिन अभी शून्य है, क्या कहेंगे?
हूँ। देखिए, मेरी बात सुनो, माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी का और माननीय योगी जी का एक लहर चल रही है और सारी की सारी एमएलसी की सीटें भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में है। और जहाँ तक अखिलेश जी का सवाल है, कहीं कोई एक सीट भी उनकी आने वाली नहीं है और वो सोचे भी ना, क्योंकि जनता ने 2014 से लेके 2017 से 2019, 2022 से जनता ने जो पार्टी का नेतृत्व है, हमारा नेतृत्व है, माननीय प्रधान प्रधानमंत्री जी का नेतृत्व है, हमारे मुख्यमंत्री जी का नेतृत्व है, हमारे संगठन का नेतृत्व है, उस पर हर जनता ने एक एक व्यक्ति ने मोहर लगा दी है। इसलिए और कहीं किसी का होने वाला नहीं है और सभी सभी आप देखना 2024 का चुनाव भी एक तरफा चुनाव होगा और अच्छा चुनाव वो होगा। तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि जनता जो है पार्टी और सरकार के साथ है, क्योंकि ये सरकार जनहित के कार्यों के लिए ही बनी है।
सर आखिरी सवाल है, उत्तर प्रदेश के किसान भाइयों को हमारे चैनल के माध्यम से क्या संदेश देना चाहेंगे? अगले पाँच साल आप लगातार जो योजनाएं हैं उनको लगातार धरातल पर उतारेंगे, किसानों के लिए काम करेंगे, जैसा आपने कहा अभी कि किसानों की आय बढ़ाना जो है मेन फोकस है, क्या संदेश देना चाहेंगे?
देखिए, हमने पहले भी किसानों के प्रति काम किया, हमारी सरकार ने, माननीय योगी जी की सरकार ने, माननीय केंद्र की सरकार ने, और आज भी पाँच साल में हम किसानों को इतना निर्भर, इतना आत्मनिर्भर बना देंगे कि वो उनको लगेगा कि हमारी जो आमदन हुई है वो बेहतर हुई है। और जब आमदन बेहतर होगी, उनका जीवन स्तर अच्छा होगा, सब चीज़, बहुत सारी फैसिलिटी हम देने जा रहे हैं। ये लोक पत्र में है कि हमने किसानों के ट्यूबवेल के जो बिल हैं बिजली के वो माफ़ कर रहे हैं, और फैसिलिटी दे रहे हैं, और सब्सिडियाँ दे रहे हैं, यंत्रों पे सब्सिडी दे रहे हैं किसानों को, बीज अच्छा देंगे, जब बीज अच्छा देंगे, खाद अच्छी देंगे तो नेचुरली ही उसकी एवरेज बढ़ेगी और किसानों को लाभ।
तो ये थे हमारे साथ कृषि राज्य मंत्री बलदेव सिंह औलख जी, जिनका साफ तौर पे कहना था कि 100 दिन का जो विभागीय एजेंडा है वो तैयार कर लिया गया है और जो मेन फोकस रखा गया है वो किसानों की आय बढ़ाने पर रखा गया है। किसानों को आत्मनिर्भर बनाने का जो काम है लगातार भारतीय जन-, भारतीय जनता पार्टी कर रही है। इसी क्रम में जो विभागीय योजनाएं हैं उनको जमीन पर उतारने का जो काम है वो शुरू हो गया है। विजय अनुराग के साथ Daily Insider, Lucknow.
UP और देश दुनिया की तमाम ताजा तरीन खबरों के लिए आज ही गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल करें हमारा तेजी से उभरता न्यूज ऐप Daily Insider.